Hello friends, health journey for you में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे diabetes की, जो कि एक बहुत ही कॉमन बीमारी बनती जा रही है। लेकिन diabetes एक गंभीर बीमारी भी है, जो अंदर ही अंदर हमें खोखला करती रहती है। शुगर लेवल अगर ज़्यादा समय तक हाई रहे तो इससे heart attack, kidney failure, ulcer जैसी बीमारियाँ होने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और diabetes पर कंट्रोल ना किया जाए तो आँखों की रोशनी भी ख़राब हो सकती है। हमारे शरीर में जो इंसुलिन होता है वो हमारे भोजन को ऊर्जा में बदलता है, पर अगर इंसुलिन बनना शरीर में बंद हो जाए तो diabetes हो जाती है। और ज़्यादा शुगर लेवल बढ़ जाए तो मरीज़ को इंसुलिन के इंजेक्शन भी लेने पड़ते हैं। ये इंजेक्शन हमें पेट में डेली लगाना पड़ता है, जो कि बहुत तकलीफ़दायक होता है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार भारत में इस समय सात से आठ करोड़ लोग diabetes से ग्रसित हैं। एलोपैथी कहती है कि शुगर होने पर आपको पूरी उम्र शुगर को कंट्रोल करने के लिए दवाई लेना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए खान पान पर कंट्रोल करना, एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। वैसे तो हेल्दी रहने के लिए एक्सरसाइज करना, संतुलित भोजन करना बहुत सर्वोत्तम माना जाता है। आजकल सभी के जीवन में बहुत टेंशन्स रहती हैं और ये diabetes होने का मुख्य कारण है। इसलिए सबसे पहले तो हमें अपने खान पान पर कंट्रोल करना चाहिए, पौष्टिक और हेल्दी भोजन करना चाहिए, नियमित एक्सरसाइज, वॉक या जॉगिंग ज़रूर करना चाहिए, समय पर सोना चाहिए, आठ घंटे की नींद लेना भी बहुत ज़रूरी है। और सुबह जल्दी उठकर अगर हम हल्की फुल्की एक्सरसाइज करें और या फिर सैर करने जाएं तो इससे भी हम अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं। पानी हमें बहुत पीना चाहिए। अगर अपनी जीवन शैली को सुधार लें तो हम शुगर होने से बच सकते हैं। लेकिन अगर diabetes हो ही गई हो तो हमें अपनी आदतों को बदलकर diabetes पर कंट्रोल करना पड़ता है। आज जो मैं आपको काढ़ा बताऊंगी उसके सेवन से चाहे आपका शुगर लेवल 300-400 हो तो भी 7 दिन में इसका सेवन करने से कंट्रोल हो जाएगा। सुबह आपको खाली पेट इसका सेवन करना है। इसको बनाने के लिए हमें लेना है 2 ग्लास पानी और उसे हम एक पैन में डाल देंगे और गैस के ऊपर गर्म करने के लिए रखेंगे। अब हम लेंगे 1 चम्मच मेथी दाना। ये इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ाता है, साथ ही साथ कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को भी नियंत्रण में रखता है, ब्लड शुगर के लेवल को और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखता है। और नेक्स्ट जो हम चीज़ लेंगे वो है करी पत्ता, जिसे हम मीठी नीम भी कहते हैं। करी पत्ता diabetes को कंट्रोल करने में तो रामबाण काम करता ही है। इसमें आयरन, जिंक, कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में होता है, जिससे कि एनीमिया की समस्या को भी ये दूर करता है और मोटापा घटाने में भी ये भरपूर मदद करता है। हम लेंगे 15 से 20 करी पत्ता और उन्हें धोकर हम पैन में डाल देंगे। अब हम जो लेंगे तीसरी चीज़ वो है 1 इंच अदरक का टुकड़ा। अदरक से मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है और शुगर लेवल डाउन होता है। इसे नेचुरल पेन किलर भी कहा जाता है। अब हम इस अदरक को ग्रेट करके 1 चम्मच अदरक भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हम जो चौथी चीज़ लेंगे वो है दालचीनी। दालचीनी ब्लड शुगर लेवल को तो कम करती ही है, साथ ही साथ ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल करती है और इसके सेवन से पैनक्रियाज हेल्दी होता है और इंसुलिन लेवल भी इम्प्रूव होता है। अब हम इन सब चीज़ों को इसमें अच्छी तरह मिक्स करेंगे और अपने काढ़े को तब तक उबालेंगे जब तक कि हमारा काढ़ा आधा ना रह जाए। और इसमें हमें पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा और ये जितनी भी हमने चीज़ें डाली हैं, इनके सबके सारे गुण इस काढ़े में आ जाएंगे। और जब हमारा काढ़ा आधा रह जाएगा तो हम हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जब हमारा काढ़ा हल्का गुनगुना रह जाएगा तब हम इसे अच्छी तरह छान लेंगे और छान कर खाली पेट सुबह सुबह हमें इसका सेवन करना है। और अगर हम उसके बाद हल्की फुल्की एक्सरसाइज करेंगे तो हमें इसका दुगना लाभ मिलेगा। फिर आधे घंटे बाद हम ब्रेकफास्ट करेंगे। यह आयुर्वेदिक काढ़ा शुगर के लिए चमत्कारिक और टेस्टेड रेमेडी है। ये आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करेगा, अगर आपको तनाव रहता है तो उसे दूर करेगा, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल करेगा और मोटापा घटाने में भी ये लाभकारी है। आप इसे इस्तेमाल करें और अपने अनुभव को मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर इस काढ़े के साथ साथ आप एक्सरसाइज करेंगे तो आपको दुगनी तेज़ी से इसका लाभ मिलेगा। अगर आपको मेरी ये रेमेडी से ज़रा भी आराम आता है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much.